नमस्कार दोस्तों, Academic Zone में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम प्रगतिवाद पर बात कर रहे हैं। प्रगतिवाद के बारे में जो महत्वपूर्ण जानकारियां थी, जो प्रगतिवाद का परिचय था या छायावादोत्तर काल पर जब हम बात करें तो उनकी जो मुख्य मुख्य काव्य धाराएं थी कि कौन कौन सी काव्य धाराएं थी जो पहले से चली आ रही थी या कौन सी इसी काल की उपज थी, उन सब पर दोस्तों हमने बिल्कुल बात करी थी कि कैसे धाराएं वो चलती रही। जो छायावाद के कवि थे वो कैसे प्रगतिवाद में भी लिखते रहे। छायावाद के कवि जो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, सुमित्रा नंदन पंत जी की कौन कौन सी रचनाएं हैं जो कि प्रगतिवाद के अंतर्गत रखी जाती हैं। और हम बात कर रहे हैं प्रगतिवाद के प्रमुख कवियों पर। दोस्तों, प्रगतिवाद के प्रमुख कवि केदारनाथ अग्रवाल पर हमने पिछली क्लास में बात की थी, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण कवि हैं। बहुत ही ज्यादा प्रश्न उनसे पूछे जाते हैं, हमारा चाहे कोई भी पेपर लीजिए आप। तो जो प्रसिद्ध कवि हैं मैं आपको बार बार बताती हूँ, उन्हें आप ध्यान से पढ़ेंगे। केदारनाथ अग्रवाल जी के बारे में उनके जीवन से संबंधित या उनको जो सम्मान या पुरस्कार दिए गए वो सभी हमने बताए। जो उनके ग्रंथ थे, काव्य संग्रह थे, प्रकाशन वर्ष के साथ महत्वपूर्ण कविताएं, उनका विषय क्या था, वो सभी चीजों पर हमने बात की। उसी तरह आज हम प्रगतिवाद के प्रमुख कवियों पर बात करेंगे। प्रगतिवाद उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में प्रगतिवाद की शुरुआत मानी जाती है, जो पेरिस में प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन हुई थी, वहीं से प्रगतिवाद की शुरुआत मानी जाती है। और भारत में उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में सज्जाद जहीर और मुल्क राज आनंद के आनंद के प्रयास से एक शाखा खुली थी और प्रथम अधिवेशन हुआ था जिसके अध्यक्ष थे प्रेमचंद जी। तो प्रगतिशील लेखक संघ की जो स्थापना हुई थी उसी से प्रगतिवाद की स्थापना मानी, प्रगतिवाद की शुरुआत मानी जाती है। यानी उन्नीस सौ छत्तीस के आसपास जो छायावादी कविताएं थी उनका हमें अभाव नजर आया। जो प्रगतिवाद से संबंधित रचनाएं पर्याप्त मात्रा में मिलने लगी, इसलिए उन्नीस सौ छत्तीस से प्रगतिवाद की शुरुआत मानी जाती है। और इसका जो अंत है वो उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी माना जाता है। यहाँ से अज्ञेय जी ने जो संपादन किया था तार सप्तक का, तो वहां से प्रगतिवाद का अंत और प्रयोगवाद की शुरुआत मानी जाती है। तो प्रगतिवाद की समय सीमा भी आपको याद रखनी है उन्नीस सौ छत्तीस से उन्नीस सौ तैंतालीस तक। तो हम प्रगतिवाद के प्रमुख कवियों पर बात कर रहे हैं। केदारनाथ अग्रवाल जी पर हम बात कर चुके हैं, रामविलास शर्मा जी पर हमने बात की थी। तो आज प्रमुख कवि हम नागार्जुन पर बात करेंगे।
नागार्जुन नागार्जुन जी का जन्म उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में हुआ था। उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में इनकी जो जन्म की तारीख है उस पर विवाद रहा है। कुछ विद्वानों ने माना है कि नागार्जुन का जन्म ग्यारह जून को हुआ था और कुछ विद्वान तीस जून को मानते हैं। ग्यारह जून तीस जून इस पर विवाद रहा है, लेकिन हमारे जो एग्जाम में पेपरों में पूछा जाता है वो साल पूछा जाता है। तो नागार्जुन जी का जन्म उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में हुआ था और इनकी मृत्यु हुई थी पांच नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में। उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? वर्तमान मधुबनी, मधुबनी जिले के सतलखा में। मधुबनी जिले के सतलखा में, मधुबनी जिले के सतलखा में इनका जन्म हुआ था, जो कि इनका ननिहाल है। इनका जन्म इनके ननिहाल में हुआ था, लेकिन इनका जो पैतृक गांव है, पैतृक गांव कौन सा है? तरौनी, जिला दरभंगा। तो ज्यादातर पुस्तकों में यही दिया हुआ है, पैतृक गांव है जो इनका तरौनी जिला दरभंगा, यानी इनका जो गांव है नागार्जुन जी का पैतृक गांव, तो वो तरौनी जिला दरभंगा है। लेकिन इनका जन्म हुआ था इनके ननिहाल वर्तमान मधुबनी जिले के सतलखा गांव में इनका जन्म हुआ था, लेकिन इनका पैतृक गांव है तरौनी जिला, जो कि जिला दरभंगा के अंतर्गत आता है। ये आपको याद रखना है। और जो एग्जाम में भी पूछा जाता है तो वो यही पूछा जाता है, आपको याद रखना है ये। नागार्जुन जी का जो वास्तविक नाम था वो वैद्यनाथ मिश्र था। मिश्र, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। वैद्यनाथ मिश्र नागार्जुन जी का वास्तविक नाम था, यानी मूल नाम उनका जो क्या था, वैद्यनाथ मिश्र था। नागार्जुन इनका उपनाम था। हिंदी साहित्य में इन्होंने जो लिखा है वो नागार्जुन नाम से ही लिखा है। मैथिली में, मैथिली भाषा में ये यात्री उपनाम से लिखते थे। किस उपनाम से लिखते थे? यात्री। याद रखने हैं, दो उपनाम है इनके, नागार्जुन जो कि प्रसिद्ध है, नागार्जुन के नाम से ही हम इन्हें जानते हैं, तो आपको इनका वास्तविक नाम भी याद रखना है, वैद्यनाथ मिश्र इनका वास्तविक नाम है। और जो मैथिली भाषा में इनकी रचनाएं मिलती हैं वो यात्री उपनाम से इनकी रचनाएं मिलती हैं। पहला साहित्यिक उपनाम इनका यात्री ही था। पहला साहित्यिक उपनाम क्या था? यात्री था। संस्कृत और मैथिली में ये यात्री नाम से ही रचनाएं लिखते थे। मैथिली भाषा और संस्कृत में ये यात्री उपनाम से ही लिखते थे। और जो इनका पहला साहित्यिक उपनाम है वो भी यात्री है। और हिंदी साहित्य में जो इनकी रचनाएं मिलती हैं, जो इन्होंने बहुत सारे काव्य संग्रह लिखे, उपन्यासकार के रूप में भी बहुत प्रसिद्ध रहे हैं, आंचलिक उपन्यासों में उपन्यासकारों में इनको गिना जाता है, तो वो इनके नागार्जुन नाम से ही मिलते हैं। तो इनका मूल नाम है वैद्यनाथ मिश्र, ये आपको याद रखना है। इनके पिताजी का नाम था गोकुल मिश्र। गोकुल मिश्र इनके पिताजी का नाम था और माताजी का नाम था उमा देवी। गोकुल मिश्र पिताजी का नाम, माताजी का नाम उमा देवी, उपनाम यात्री और नागार्जुन, मूल नाम वैद्यनाथ मिश्र। ऐसा माना जाता है कि जो वैद्यनाथ मिश्र थे यानी नागार्जुन जी, इनका जो बचपन का नाम था वो ठक्कन था। बचपन का नाम क्या था? ठक्कन था, क्योंकि गोकुल मिश्र के यहाँ पर नागार्जुन जी से पहले पांच संतानें हुई थी, लेकिन वो बची नहीं थी, यानी उनकी पैदा होते ही मृत्यु हो जाती थी। तो बहुत ही दुखी थे जो मिश्र दंपति थे, वो बहुत ही दुखी रहते थे। तो गोकुल मिश्र जी ने जो ठाकुर वैद्यनाथ थे उनकी पूजा अर्चना की। वो पहले भी करते थे, लेकिन जो उनकी संतानें बार बार मर रही थी उनके कारण वो उनकी और पूजा करने लगे और तब जाकर नागार्जुन जी का जन्म हुआ था। क्योंकि वो पहले वाले जो इनकी पांच संतानें थी वो पैदा होते ही मर जाते थे, यानी इनको ठग लिया था उन्होंने, इसीलिए इनको लगता था कि जो नागार्जुन जी जब पैदा हुए कि ये भी हमें ठग कर चला जाएगा जो पिछली संतानों की तरह ही, इसलिए इन्होंने इसका नाम ठक्कन रख दिया था। पांच या छह वर्ष की उम्र में नागार्जुन जी का नामकरण किया गया था, जो कि नागार्जुन जी का जन्म ठाकुर वैद्यनाथ जी के आशीर्वाद से हुआ था, तो इनका नाम उन्हीं के नाम पर रख दिया था वैद्यनाथ मिश्र। गोकुल जो गोकुल मिश्र थे इनके पिताजी वो कुछ काम धंधा नहीं करते थे। जो जमीन थी इनकी खेती बाड़ी की दोस्तों वो भी इन्होंने पट्टे पर दे रखी थी। तो नागार्जुन को संपत्ति के तौर पर कुछ नहीं मिला था। नागार्जुन जी के भी जो जो नागार्जुन दंपति थी वो बड़ी मुश्किल से अपना जो घर बार है वो चलाते थे। उन्हीं के जैसा ये माहौल था उसी में नागार्जुन जी का पालन पोषण हुआ। तीन वर्ष के जब ये हुए थे तो इनकी माता जी का देहांत हो गया था। तो गोकुल मिश्र कुछ करते नहीं थे, तो नागार्जुन जो कि उनकी मातृहीन इकलौती संतान थी उनको लेकर अपने रिश्तेदारों के यहाँ वहां घूमते रहते थे। वही प्रवृत्ति हमें नागार्जुन में, क्योंकि ये भी घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे, तो शायद वो प्रवृत्ति वहीं से आई हो। इनको कंधे पर बिठाकर इनके पिताजी अपने रिश्तेदारों के यहाँ इधर उधर घूमते रहते थे। तो नागार्जुन या वैद्यनाथ मिश्र जी की जो चार लड़कियां और दो लड़के संतान थी इनकी। तो ये था वैद्यनाथ मिश्र जी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी इनके जीवन से संबंधित। जो हमारे लिए महत्वपूर्ण चीजें हैं वो ये है, इनका जन्म आपको याद रखना है उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, मृत्यु उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में। जन्म इनका हुआ था इनके ननिहाल यानी मधुबनी जिले के सतलखा गांव में, लेकिन इनका जो पैतृक गांव या इनका जो गांव है वो है गांव तरौनी, जिला दरभंगा में। इनका जो मूल नाम है, वास्तविक नाम वैद्यनाथ मिश्र। नागार्जुन इनका उपनाम है, जो कि हिंदी साहित्य में इन्होंने इसी नाम से रचनाएं लिखी हैं। मैथिली और संस्कृत की जो रचनाएं ये करते थे वो यात्री उपनाम से करते थे और इनका पहला उपनाम, साहित्यिक उपनाम भी यात्री है। ये चीजें हमारे लिए महत्वपूर्ण है। तो अब हम बात करेंगे इन इनको जो पुरस्कार आदि दिए गए हैं उन पर। ये इनके जीवन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां थी। नागार्जुन जी को दोस्तों साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। साहित्य अकादमी पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था इनको उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। इनकी किस काव्य संग्रह पर, जो कि पत्थरहीन नंग, नंगन गाछ, पत्रहीन नगन गाछ, ये इनका इनकी रचना थी, मैथिली भाषा में थी।
मैथिली भाषा की रचना थी पत्रहीन नग्न गाछ। साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला इनको उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। उसके बाद है दोस्तों भारत भारती सम्मान दिया गया इनको, भारत भारती सम्मान इनको दिया गया उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में। भारत भारती सम्मान इनको दिया गया उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान लखनऊ द्वारा। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान लखनऊ द्वारा। कौन सा सम्मान दिया गया इनको? भारत भारती सम्मान दिया गया उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान लखनऊ द्वारा ये सम्मान इनको दिया गया। इसके बाद है मैथिली शरण गुप्त सम्मान। मैथिली शरण गुप्त सम्मान, मैथिली शरण गुप्त सम्मान इनको मध्य प्रदेश सरकार की ओर से दिया गया, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा। मैथिली शरण गुप्त सम्मान इनको दिया गया मध्य प्रदेश सरकार द्वारा। उसके बाद है राजेंद्र शिखर सम्मान। राजेंद्र शिखर सम्मान, राजेंद्र शिखर सम्मान उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में इनको दिया गया, उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में दिया गया बिहार सरकार द्वारा, बिहार सरकार द्वारा। बिहार सरकार द्वारा कौन सा सम्मान दिया गया? राजेंद्र शिखर सम्मान दिया गया बिहार सरकार द्वारा। इनको साहित्य अकादमी की सर्वोच्च फेलोशिप से सम्मानित किया गया। किससे? साहित्य अकादमी की, साहित्य अकादमी की सर्वोच्च फेलोशिप, सर्वोच्च फेलोशिप से सम्मानित किया गया नागार्जुन जी को।
भारत भारती सम्मान साहित्य अकादमी की सर्वोच्च फेलोशिप से सम्मानित किया गया इनको। उसके बाद राहुल सांकृत्यायन सम्मान, राहुल सांकृत्यायन सम्मान, राहुल सांकृत्यायन सम्मान दिया गया पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा, पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा। ये है नागार्जुन जी को जो पुरस्कार या सम्मानित किया गया है उन सब के बारे में। सबसे पहले साहित्य अकादमी पुरस्कार इनको मिला कब? उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। मैथिली भाषा की जो इनकी रचना थी पत्रहीन नगन गाछ पर इनको ये पुरस्कार दिया गया, साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी का। उसके बाद है दोस्तों भारत भारती सम्मान उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान लखनऊ द्वारा ये सम्मान से सम्मानित किए गए नागार्जुन जी भारत भारती सम्मान से। मैथिली शरण गुप्त सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा नागार्जुन को मैथिली शरण गुप्त सम्मान से सम्मानित किया गया। राज, राजेंद्र शिखर सम्मान उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में बिहार सरकार द्वारा सम्मानित किए गए नागार्जुन जी राजेंद्र शिखर सम्मान द्वारा उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में। साहित्य अकादमी की सर्वोच्च फेलोशिप से सम्मानित किए गए नागार्जुन जी। साहित्य अकादमी की सर्वोच्च फेलोशिप से सम्मानित किए गए कौन? नागार्जुन जी। राहुल सांकृत्यायन सम्मान पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा सम्मानित किया गया। किस सम्मान से? राहुल सांकृत्यायन सम्मान या पुरस्कार से सम्मानित किए गए नागार्जुन जी। तो दोस्तों आपको दो महत्वपूर्ण चीजें यहाँ पर हमने बताई। पहली, नागार्जुन जी के जीवन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि बार बार पूछे गए हैं, तो वो आपको पता चल गया। उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में इनका जन्म हुआ था, उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में मृत्यु हुई थी। जन्म हुआ था इनके ननिहाल मधुबनी जिला जिले के सतलखा गांव में। इनका पैतृक गांव है दरभंगा जिले का तरौनी गांव। इनका जो उपनाम, दो उपनाम है, एक तो नागार्जुन ही इनका उपनाम है, दूसरा है यात्री। यात्री जो इनका साहित्यिक प्रथम उपनाम है, जो ये संस्कृत और मैथिली की रचनाएं करते थे वो नाग यात्री नाम से करते थे, और हिंदी में जो इनका साहित्य मिलता है वो नागार्जुन नाम से मिलता है।
इनका जो वास्तविक नाम है वो वैद्यनाथ मिश्र है, ये आपको याद रखने हैं। दूसरी महत्वपूर्ण चीजें हैं ये जो सम्मान इनको दिए गए हैं। साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी पत्थरहीन नगन गाछ पर मैथिली भाषा का जो इनका रचना थी उस पर मिला। भारत भारती सम्मान उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान लखनऊ द्वारा, मैथिली शरण गुप्त सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा, राजेंद्र शिखर सम्मान उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी बिहार सरकार द्वारा, साहित्य अकादमी की सर्वोच्च फेलोशिप से इनको सम्मानित किया गया और राहुल सांकृत्यायन सम्मान दिया गया इनको पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा। तो ये भी आपको याद रखने हैं सभी चीजें। नागार्जुन जी को हिंदी, संस्कृत, बांग्ला, मैथिली आदि भाषाओं का बहुत ही अच्छा ज्ञान था। ये इनमें मौलिक रचनाएं भी लिखते थे, संस्कृत, बांग्ला, मैथिली में मौलिक रचनाएं भी लिखते थे और इन भाषाओं से इन्होंने बहुत सारे अनुवाद भी किए हैं। ये आपको याद रखने हैं। इन जो भाषाएं थी संस्कृत, बांग्ला, मैथिली, इनमें ये मौलिक रूप से रचनाएं भी करते थे और इन भाषाओं से अनुवाद भी नागार्जुन जी करते थे। नागार्जुन जी की खड़ी बोली की सर्वप्रथम रचना कौन सी है? खड़ी बोली की सर्वप्रथम रचना कौन सी है? राम के प्रति। राम के प्रति जो कि उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में लिखी थी इन्होंने और विश्व बंधु पत्रिका में छपी थी ये। विश्व बंधु जो पत्रिका कहाँ से निकलती थी? लाहौर से, लाहौर से निकलती थी, जो वर्तमान में लाहौर पाकिस्तान में है, लेकिन उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में ये छपी थी राम के प्रति विश्व बंधु पत्रिका में, जो कि लाहौर से निकलती थी। तो खड़ी बोली की सर्वप्रथम रचना है राम के प्रति। नागार्जुन को प्रगतिवाद का शलाका पुरुष कहा जाता है। प्रगतिवाद का शलाका पुरुष कहा जाता है।
किसे? नागार्जुन को प्रगतिवाद का शलाका पुरुष कहा जाता है। और दोस्तों छायावाद का शलाका पुरुष कौन है? छायावाद का शलाका पुरुष है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। याद रखने हैं आपको, नागार्जुन को प्रगतिवाद का शलाका पुरुष कहा जाता है और छायावाद का शलाका पुरुष है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। ये आपको ध्यान रखना है। प्रगतिवाद में नागार्जुन को शलाका पुरुष कहा गया और छायावाद में निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी को छायावाद का शलाका पुरुष कहा गया है। नागार्जुन को प्रगतिवाद का शलाका पुरुष कहा गया है। डॉक्टर बच्चन सिंह ने डॉक्टर बच्चन सिंह ने नागार्जुन की कविताओं को नुक्कड़ कविता की संज्ञा दी है। नागार्जुन की कविताओं को नुक्कड़, नागार्जुन की जो कविताएं हैं उनको नुक्कड़ कविताओं की संज्ञा दी है। किसने? डॉक्टर बच्चन सिंह ने। नागार्जुन की कविताओं को क्या कहा है? नुक्कड़ कविताओं की संज्ञा दी है। नागार्जुन को प्रगतिवाद का शलाका पुरुष कहा जाता है। खड़ी बोली सर्वप्रथम रचना है नागार्जुन की राम के प्रति, जो कि उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। किस पत्रिका में? विश्व बंधु में, जो कि लाहौर से निकलती थी। ये आपको याद रखने हैं, तीनों ही प्रश्न महत्वपूर्ण है। खड़ी बोली की सर्वप्रथम रचना, नागार्जुन को प्रगतिवाद का शलाका पुरुष और डॉक्टर बच्चन सिंह ने नागार्जुन की कविताओं को क्या कहा है? नुक्कड़ कविताओं की संज्ञा दी है। अब हम बात करेंगे नागार्जुन के महत्वपूर्ण काव्य संग्रहों पर, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपको सभी याद रखनी है। नागार्जुन जी का जो पहला काव्य संग्रह है वो है युगधारा, जो कि उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। युगधारा उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। प्रथम काव्य संग्रह है नागार्जुन जी का खड़ी बोली का। उसके बाद है सतरंगे पंखों वाली, सतरंगे पंखों वाली ये कब प्रकाशित हुआ था? उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। सतरंगे पंखों वाली उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। इसके बाद है प्यासी पथराई आंखें, प्यासी पथराई आंखें, प्यासी पथराई आंखें उन्नीस सौ बैसठ ईस्वी में प्रकाशित हुई। प्यासी पथराई आंखें उन्नीस सौ बैसठ ईस्वी। इसके बाद है दोस्तों भस्मांकुर, भस्मांकुर उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी। भस्मांकुर कब प्रकाशित हुआ? उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। तालाब की मछलियां, तालाब की मछलियां उन्नीस सौ पिचहत्तर ईस्वी। तालाब की मछलियां उन्नीस सौ पिचहत्तर ईस्वी। खिचड़ी विप्लव देखा हमने, खिचड़ी विप्लव, खिचड़ी विप्लव देखा, खिचड़ी विप्लव देखा हमने उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी। खिचड़ी विप्लव देखा हमने उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी। इसके बाद तुमने कहा था, तुमने कहा था उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी। तुमने कहा था उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी। हजार हजार बाहों वाले, हजार हजार बाहों वाले उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी। हजार हजार बाहों वाले उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी। पुरानी जुत्तियों का कोरस, पुरानी जुत्तियों का कोरस, पुरानी जुत्तियों का कोरस उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी, पुरानी जुत्तियों का कोरस उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी। ये काव्य संग्रह है नागार्जुन यानी वैद्यनाथ मिश्र जी की। सबसे पहला है युगधारा उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी, सतरंगे पंखों वाली उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी, प्यासी पथराई आंखें उन्नीस सौ बासठ ईस्वी, भस्मांकुर उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी, तालाब की मछलियां उन्नीस सौ पिचहत्तर ईस्वी, खिचड़ी विप्लव देखा हमने उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी, तुमने कहा था उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी, हजार हजार बाहों वाले उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी और पुरानी जुत्तियों का कोरस उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी। ये हैं सभी काव्य संग्रह नागार्जुन जी के प्रकाशन वर्ष के साथ। ऐसे ही आपको ये याद रखने हैं। तीन चार बार जब आप उसको ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको आराम से ये याद हो जाएंगे। अगर आप कोई ट्रिक लगाकर इसको याद करना चाहते हैं तो इसको आराम से याद कर सकते हैं। तो सभी आपको ध्यान से पढ़ने हैं, उसके बाद ध्यान से याद करने हैं। तो आप सभी को ध्यान से पढ़ेंगे प्रकाशन वर्ष के साथ, फिर आपको ये अच्छे से याद हो जाएंगे। नागार्जुन जी प्रगतिवाद के महत्वपूर्ण कवि हैं, बार बार इनसे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप इनके सभी काव्य संग्रहों को, सभी रचनाओं को ध्यान से याद करेंगे। इसके बाद है दोस्तों जो इनका भस्मांकुर रचना थी, भस्मांकुर उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी, वो एक खंड काव्य है। क्या है? खंड काव्य है जो बरवे छंद में रचित है। भस्मांकुर एक खंड काव्य है जो बरवे छंद में है, आपको ये याद रखना है, बरवे छंद में है और खंड काव्य है ये भस्मांकुर, आपको याद रखना है ये। इसके बाद है दोस्तों पत्थरहीन नगन गाछ, गाछ। पत्रहीन नग्न गाछ जो इनकी रचना थी ये मैथिली भाषा में है, पहले भी हमने इस पे बात की थी, मैथिली भाषा में है, मैथिली भाषा में है। इसमें बावन कविताएं हैं। पत्रहीन नग्न गाछ मैथिली भाषा में है दोस्तों, और इसमें कितनी कविताएं संकलित हैं? बावन कविताएं संकलित हैं मैथिली भाषा की। जो ये काव्य संग्रह है दोस्तों, इसमें बावन कविताएं संकलित हैं और इसी पर नागार्जुन जी को उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी का साहित्य का अकादमी पुरस्कार दिया गया था। और बहुत बार पूछा जाता है कि कौन सी रचना है जिसकी रचना नागार्जुन जी ने खड़ी बोली में नहीं की है, तो वो यही है, क्योंकि इसकी रचना मैथिली भाषा में की गई है, आपको याद रखनी है। नागार्जुन ने अपनी कविता, नागार्जुन जी ने अपनी कविता, नागार्जुन ने अपनी जो इनकी जो कविता थी प्रतिहिंसा ही स्थायी भाव है, प्रतिहिंसा ही स्थायी भाव है। नागार्जुन ने अपनी कविता, कौन सी कविता, प्रतिहिंसा ही स्थायी भाव है के संदर्भ में लिखा है, किस संदर्भ में लिखा है, क्या लिखा है कि यह तो नागार्जुन साहित्य का मैनिफेस्टो है, यह तो नागार्जुन साहित्य का मैनिफेस्टो है। नागार्जुन ने अपनी ही कविता, कौन सी कविता, प्रतिहिंसा ही स्थायी भाव है के संदर्भ में लिखा है। खुद ने ही कहा है कि जो नागार्जुन साहित्य का ये जो रचना है, प्रतिहिंसा ही स्थायी भाव कविता है उनकी, कि यह तो नागार्जुन साहित्य का मैनिफेस्टो है। आपको याद रखना है ये कौन सी कविता को कहा, प्रतिहिंसा ही स्थायी भाव, और नागार्जुन ने ही कहा है खुद ही ने अपनी कविता के बारे में कि ये तो नागार्जुन साहित्य का मैनिफेस्टो है। नागार्जुन को राजनीतिक कवि के रूप में भी जाना जाता है। नागार्जुन को राजनैतिक कवि के रूप में भी रूप में भी जाना जाता है। नागार्जुन जी को किस राजनैतिक कवि के रूप में भी जाना जाता है दोस्तों। तो ये आ, कुछ महत्वपूर्ण बातें थी नागार्जुन जी के बारे में। भस्मांकुर जो उनकी रचना है वो एक खंड काव्य है जो कि बरवे छंद में है। पत्रहीन नग्न गाछ मैथिली भाषा की रचना है जिस पर साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था, जिसमें बावन कविताएं संकलित हैं। नागार्जुन ने अपनी कविता प्रति हिंसा ही स्थायी भाव है के संदर्भ में लिखा है कि यह तो नागार्जुन साहित्य का मैनिफेस्टो है और नागार्जुन को राजनीतिक कवि के रूप में भी जाना जाता है। ये तो इनके कुछ काव्य संग्रह थे और उनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें। अब इनकी प्रसिद्ध कविताओं पर बात करेंगे। नागार्जुन की प्रसिद्ध कविताएं, नागार्जुन जी की प्रसिद्ध कविताएं कौन कौन सी हैं? नागार्जुन जी की प्रसिद्ध कविताएं बादल को घिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। पाषाणी, पाषाणी भी प्रसिद्ध कविता है। सिंदूर तिलकित भाल, भाल, सिंदूर तिलकित भाल, तुम्हारी तंदूरित मुस्कान, तुम्हारी दंतुरित मुस्कान आपको याद रखनी है। बादल को घिरते देखा है, पाषाणी, सिंदूर तिलकित भाल और तुम्हारी दंतुरित मुस्कान। इसमें अपने छोटे बच्चे की मुस्कान को देखकर ये कविता उन्होंने लिखी थी कि तुम्हारी दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जाने। महत्वपूर्ण और प्रसिद्ध कविता है नागार्जुन जी की। उसके बाद है दोस्तों पांच पूत भारत माता के, पांच पूत भारत माता के, पांच पूत भारत माता के, कालिदास, हरिजन गाथा, पांच पूत भारत माता के, कालिदास, हरिजन गाथा और अकाल और उसके बाद, अकाल और उसके बाद। ये कुछ प्रसिद्ध कविताएं हैं नागार्जुन जी की। बादल को घिरते देखा है, पाषाणी, सिंदूर तिलकित फाल, तुम्हारी दंतुरित मुस्कान, पांच पूत भारत माता के, कालिदास, हरिजन गाथा, अकाल और उसके बाद। ये महत्वपूर्ण कविताएं हैं किसकी? नागार्जुन जी की। नागार्जुन जी ने दोस्तों जो भस्मांकुर हमने बताया था कविता में, नागार्जुन ने काम को जिजीविषा के उत्स और सृष्टि के मूल के रूप में व्यक्त किया है। इस कविता में नागार्जुन जी ने शिव और पार्वती के संबंधों में सहज मानवीय सामाजिक दृष्टि से देखा है। शिव और पार्वती को किसमें? भस्मांकुर जो इनका खंड काव्य था। भारत में दोस्तों ब्रिटेन की महारानी के आगमन पर आगमन पर स्वागत की धूमधाम को देखकर नागार्जुन जी ने कुछ पंक्तियां कही थी। वो क्या है? वो है आओ रानी हम ढोएंगे पालकी, आओ रानी हम ढोएंगे पालकी, यही यही हुई है राय जवाहर लाल की, यही हुई है राय जवाहर लाल की। जो महारानी आई थी ब्रिटेन से, उसके स्वागत की धूमधाम देखकर नागार्जुन जी ने कुछ पंक्तियां कही थी। क्या? कि आओ रानी हम ढोएंगे पालकी, यही हुई है राय जवाहर लाल की। इनकी जो कविता है प्रसिद्ध कविता सिंदूर तिलकित भाल, सिंदूर तिलकित भाल जो इनकी रचना है, उसमें ये जो कविता है इनकी वो श्रेष्ठ प्रणयपरक रचना है। श्रेष्ठ प्रणयपरक रचना है नागार्जुन जी की। कौन सी? सिंदूर तिलकित भाल श्रेष्ठ प्रणयपरक रचना है नागार्जुन जी की। जो महारानी आई थी ब्रिटेन से, उसके स्वागत के धूमधाम को देखकर नागार्जुन जी ने कहा था कि आओ रानी हम ढोएंगे पालकी, यही हुई है राय जवाहर लाल की। प्रसिद्ध कविताएं कौन कौन सी हैं दोस्तों? बादल को घिरते देखा है, पाषाणी, सिंदूर तिलकित भाल, तुम्हारी दंतुरित मुस्कान, पांच पूत भारत माता के, कालिदास, हरिजन गाथा, अकाल और उसके बाद। ये हैं इनकी प्रसिद्ध कविताएं। प्रसिद्ध जो काव्य, इनके जो काव्य संग्रह थे वो हमने बताए। युग धारा इनका प्रथम काव्य संग्रह है जो कि उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में लिखा गया था। उसके बाद है सतरंगे पंखों वाली उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी, प्यासी पथराई आंखें उन्नीस सौ बैसठ ईस्वी, भस्मांकुर जो कि एक खंड काव्य है, बरवे छंद में रची है, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में लिखा गया था। तालाब की मछलियां उन्नीस सौ पिचहत्तर ईस्वी, हजार हजार खिचड़ी विप्लव देखा हमने उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी, तुमने कहा था उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी, हजार हजार बाहों वाला उन्नीस सौ इक्यासी और पुरानी जुतियों का कोर्स उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी। ये इनके काव्य संग्रह है। प्रसिद्ध कविताओं पर हमने बात की तो वो भी आपने पता चल गया होगा कि इनकी प्रसिद्ध कविताएं कौन सी हैं। प्रगतिवाद के शलाका पुरुष के रूप में ये जाने जाते हैं। छायावाद के शलाका पुरुष थे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी और प्रगतिवाद के थे नागार्जुन जी। नागार्जुन जी को राजनैतिक कवि के रूप में भी जाना जाता है। नागार्जुन जी को राजनैतिक कवि के रूप में भी जाना जाता है। नागार्जुन जी ने दोस्तों अपनी ही कविता प्रतिहिंसा के प्रति, प्रतिहिंसा ही स्थायी भाव है को क्या कहा था कि ये तो नागार्जुन साहित्य का मैनिफेस्टो है। और जो इनकी पत्रहीन नग्न गाछ है उसमें बावन कविताएं संकलित हैं जो कि मैथिली भाषा में रचित है, जिस पर साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था, वो भी आपको ध्यान रखनी है। तो दोस्तों कुछ पंक्तियां हैं नागार्जुन जी की, बहुत ही प्रसिद्ध हैं, जो पहले बहुत ही बार पूछी गई है, उन पर हम बात करेंगे। जन जन में जो ऊर्जा भर दे, मैं उद्गाता हूँ उस रवि का। जन जन में जो ऊर्जा भर दे, मैं उद्गाता गाता हूँ उस रवि का।
ये पंक्तियां हैं। दूसरी है, याद आता मुझे अपना तरौनी ग्राम, याद आती लीचियां ओ आम। तो अगर आपको उनके बारे में पता होगा कि जैसे आपको पता हो कि नागार्जुन कहाँ के थे, तरौनी गांव के थे, तो यहाँ पर तरौनी का जिक्र हुआ है पंक्तियों में, तो आप आसानी से उसको कर सकते हैं, उस आंसर को आप दे सकते हैं। जैसे याद आता मुझे अपना तरौनी ग्राम, याद आती लीचियां हुआ। अगर आपको पता है कि नागार्जुन जी का जो पैतृक गांव था वो तरौनी था, तो आप इसको, अगर आपको ये पेपर में मिलता है तो आप इसको आसानी से कर सकते हैं। इसलिए मैं दोस्तों बार बार बोलती हूँ कि जो जन्म जन्म स्थान आपको याद रखने चाहिए, क्योंकि कई बार जो पंक्तियां होती हैं, कविताएं जब कवि लिखता है तो अपने जो आसपास के वातावरण से संबंधित लिखता है, तो वो आप उनको अच्छे से कर पाएंगे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है इनकी। कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उसके पास। कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक काली कुतिया सोई उसके पास। ये कुछ जो आपको पता है जो प्रगतिवाद में साहित्य लिखा गया था दोस्तों, वो लिखा गया था सर्वहारा वर्ग पर, शोष जो शोषित थे, जिन्होंने शोषण सहा है, गरीब, किसान, मजदूर आदि पर, उनकी स्थिति पर सर्वहारा वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है प्रगतिवाद का जो साहित्य लिखा गया था। कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उसके पास। कालिदास, अगर आपको पता होगा कि उनकी प्रसिद्ध कविता है, अभी हमने बात की कालिदास, तो अगर इस तरह का प्रश्न आता है, इस तरह की पंक्तियां अगर कालिदास का उसमें जिक्र है, तो आप आसानी से कर जाएंगे कि ये नागार्जुन जी की पंक्तियां हैं। कालिदास सच सच बतलाना, इंदुमती के मृत्यु शोक से आज रोया या तुम रोए थे। कालिदास सच सच बताना, जो इनकी कालिदास कविता है उस कविता से ये पंक्तियां हैं। कालिदास सच सच बतलाना, इंदुमती के मृत्यु शोक से आज रोया या तुम रोए थे, कालिदास सच सच बताना। घुन खाए सहतीरों पर बारह खड़ी विधाता बांचे, फटी भीत है छत चूती है आले पर बिस्तुया नाचे। ये भी बहुत ही प्रसिद्ध लाइनें हैं इनकी, बहुत बार पूछी गई हैं पहले पेपरों में। घुन खाए सहतीरों पर बारह खड़ी विधाता बांचे, फटी भीत है छत चूती है आले पर बिस्तुया नाचे। अमल धवलगिरी के शिखरों पर बादल को घिरते देखा है। देखिए ये जो पंक्तियां हैं अभी हमने बात की, वो सभी इनकी महत्वपूर्ण और प्रसिद्ध कविताओं से ली गई है। अभी हमने बात की थी बादल को घिरते देखा है, कालिदास पर भी अभी पंक्तियां हुई है इनकी। जो तुम्हारी दंतुरित मुस्कान है, ये भी बहुत ही प्रसिद्ध इनकी कविता है।
अमल धवलगिरी के शिखरों पर बादल को घिरते देखा है। पांच पूत भारत माता के, ये देखिए यहाँ पर हमने प्रसिद्ध कविता इनकी बताई थी, पांच पूत भारत माता के, उसी से है ये पंक्तियां। भा पांच पूत भारत माता के, दुश्मन था खूंखार, गोली खाकर एक मर गया बाकी रह गए चार। पांच पूत भारत माता के, आ, दुश्मन था खूंखार, गोली खाकर एक मर गया बाकी रह गए चार। बोले तुम केवल पांच मिनट, बोले तुम केवल पांच मिनट, चुप रहे आदमी हजार, चप्पा चप्पा बस पांच मिनट। बोले तुम केवल पांच मिनट, चुप रहे आदमी दस हजार, बस पांच मिनट। जो गांधी कविता है नागार्जुन जी की, नागार्जुन जी की कविता है गांधी, उससे ली गई है ये पंक्तियां कि बोले तुम केवल पांच मिनट, चुप रहे आदमी दस हजार, बस पांच मिनट। अभी हमने ये लाइनें कही थी, गुन घुन खाए सहतीरों पर बारह खड़ी विधाता बांचे, फटी भीत है छत चूती है आले पर बिस्तुइया नाचे, बरसा कर बेबस बच्चों पर मिनट मिनट में पांच तमाचे, इसी तरह दुखहरण मास्टर घटता है आदम के सांचे। ये पंक्तियां किससे हैं? युगधारा से, युगधारा कविता से हैं ये पंक्तियां, बहुत ही ज्यादा बार पूछी जाती हैं। देखो दोस्तों, यहाँ पर हमने जितनी भी इनकी प्रसिद्ध कविताओं पर बात की, जितनी भी प्रसिद्ध कविताएं थी इनकी, उन पर बात की है, उन सभी से महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं। हम उन पंक्तियों को इकट्ठा करते हैं जो पहले पूछी जा चुकी हैं बहुत सारे पेपरों में, चाहे वो किसी भी चीज का पेपर हो, तो वो प्रसिद्ध पंक्तियों को इकट्ठा करते हैं। और यहाँ पर हमने पहले नागार्जुन की प्रसिद्ध कविताओं के बारे में बात की कि बादल को घिरते देखा है, पाषाणी सिंदूर तिलकित भाल, तुम्हारी दंतुरित मुस्कान, पांच पूत भारत माता की, कालीदार हरिजन गाथा कालो। इनमें से आपने देखा कि लगभग सभी से जो लाइनें हैं, जो पंक्तियां हैं, वो पूछी गई हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये इनकी कितनी प्रसिद्ध पंक्तियां हैं, जो कविताएं हैं नागार्जुन जी की। इसलिए हमने आपको ये बताई कि नागार्जुन जी की प्रसिद्ध कविताएं हैं, ताकि आपके पेपरों में आए और आप जो अपना जो आंसर है वो सही दे सके। इनके जो सभी काव्य संग्रह हैं और जो भी नागार्जुन से संबंधित महत्वपूर्ण बातें हमने बताई वो भी आपको याद रखनी है। कौन कौन से पुरस्कार इनको दिए गए हैं याद रखने, जन्म मृत्यु जन्म स्थान याद रखना है, काव्य संग्रह याद रखने हैं सभी, वो भी दोस्तों प्रकाशन वर्ष के साथ, क्योंकि बहुत सारे हमारे ऐसे पेपर हैं जिनमें क्रमानुसार लगाने वाले प्रश्न आते हैं।
ये ऐसे भी आते हैं कि जैसे अगर उदाहरण के तौर पर नागार्जुन जी को ही ले ले लिया जाए कि नागार्जुन जी की रचनाओं को क्रमानुसार लगाइए, तो दोस्तों नागार्जुन जी की अगर आपको याद होंगे प्रकाशन वर्ष तो तभी कर सकते हैं दोस्तों। आपको इस तरह भी पूछा जाता है कि कई सारे कवियों की रचनाएं दे दी जाती हैं, उनको क्रमानुसार आपको लगाना होता है, तो वो भी अगर आपको प्रकाशन वर्ष याद होगा। और दूसरी महत्वपूर्ण बात है ये दोस्तों, जन्म अगर आपको किसी कवि का और आपको पता होगा कि ये किस युग के कवि हैं तो वो भी आप अच्छे से कर सकते हैं। तो ये सभी चीजें याद रखिए, क्योंकि अगर एक सूरदास की रचना दे दी जाए और एक प्रगतिवाद से किसी कवि की रचना दे दी जाए तो आप उसको आसानी से कर पाएंगे, क्योंकि सूरदास जी तो भक्ति काल में हुए थे और ये ADHUNIK KAL के प्रगतिवाद में हुए थे। तो इस तरह ये चीजें भी आप दिमाग लगा के प्रश्न को कीजिए, क्योंकि आंसर आपके सामने ही है, सिर्फ आपको उसको ढूंढना है। तो दोस्तों पहले हमने बात की थी केदारनाथ अग्रवाल पर प्रमुख कवि प्रगतिवाद के। आज दोस्तों हमने प्रगतिवाद के प्रमुख कवि नागार्जुन जी पर बात की और अगली क्लास में हम प्रगतिवाद के ही प्रमुख कवियों पर बात करेंगे। धन्यवाद।